सो हेलो एवरीवन, मैं हूं विक्रम और इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं CDSL share के बारे में। अब स्टॉक में हमारे लिए आगे के लिए क्या टारगेट्स होने वाले हैं वो बता देता हूं, और साथ ही साथ इसके जो क्वार्टर टू के रिजल्ट्स आने वाले हैं आज, उसको लेके यहाँ पे मार्केट के क्या एस्टिमेट्स हैं वो भी डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले स्टॉक के लिए टारगेट्स देख लेते हैं। अब यहाँ पे आपको पिछली वीडियोज़ में याद हो तो मैंने आपको बताया था थर्टीन फोर्टी सेवन रुपीज़ का प्राइस जो है यहाँ पे, ये इसके लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का प्राइस होने वाला है। आप यहाँ पे अगर देखो जब भी इस प्राइस के अराउंड ये आया है, यहाँ से इसने बाउंस बैक ही करा है। तो और उससे पहले भी जब इसने ब्रेकआउट दिया था तो यहीं से सीधा ये फिफ्टीन सिक्सटी रुपीज़ तक ऊपर जाता है। तो एक चीज़ आपको इससे क्या समझ आती है, एक चीज़ नोटिस करो आप, तो ये फिफ्टीन सिक्सटी टू का जो प्राइस है और थर्टीन फोर्टी सेवन का जो प्राइस है, स्टॉक जब इस प्राइस के अराउंड आता है स्टॉक यहाँ से बाउंस करता है ऊपर की तरफ, और जब इस साइड इस प्राइस के अराउंड आता है तो यहाँ से स्टॉक रिजेक्ट करके नीचे आता है। और बार बार यही चीज़ हमें होती हुई देखने को मिल रही है, ये एक रेंज बन चुकी है अब ये। अब आपको इसके अंदर अगर कोई बड़ा मूव चाहिए तो आपको या तो इस रेंज के या तो थर्टीन फोर्टी सेवन रुपीज़ के प्राइस के यहाँ पे नीचे क्लोजिंग देनी होगी, ताकि आपको डाउन साइड में थोड़ा बड़ा मूव देखने को मिले। अगर ऐसा होता भी है तो आपको जो नियरेस्ट टारगेट देखने को मिलेगा वो आप समझ के चलो अराउंड ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ तक का आपको पहला टारगेट देखने को मिलेगा, अगर थर्टीन फोर्टी सेवन ब्रेक होता है तो। मैंने आपको बता दिया कि अगर यहाँ पे अगर प्राइस और नीचे फॉल करके आता है इस एरिया के अराउंड, अगर ब्रेक डाउन दे देता है इस लेवल का, तो आपको ट्वेल्व हंड्रेड, ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ तक के टारगेट देखने को मिल जाएंगे। बट अगर दूसरा सिनेरियो यहाँ पे हमें देखने को मिलता है, अगर इस एरिया के अराउंड यहाँ पे फिर से दोबारा यहाँ पे बाइंग आ जाती है, इसी तरीके से सपोर्ट आ जाता है जहाँ से जहाँ पे ये पहले इसने सपोर्ट लिया है, इसी तरीके का सपोर्ट अगर इस साइड भी आता हुआ दिखता है, ग्रीन कैंडल फॉर्म होती है, तो हमें कंफर्मेशन मिल जाएगा कि यहाँ पे क्या है कि अब एक बाइंग आ सकती है और दोबारा हमारे लिए फिफ्टीन सिक्सटी टू रुपीज़ का पहला टारगेट निकल के आएगा। तो ये अभी फिलहाल के लिए लेवल्स निकल के आ रहे हैं CDSL share के। अब बात कर लेते हैं इसके जो क्वार्टर टू के रिजल्ट्स अनाउंस होने वाले हैं आज, उसको लेके यहाँ पे मार्केट के क्या एस्टिमेट्स हैं। सबसे पहले यहाँ पे रेवेन्यू की बात कर लेते हैं। तो रेवेन्यू का जो एस्टिमेट मार्केट ने लगाया है यहाँ पे वो है यहाँ पे टू सेवेंटी फोर करोड़ का, ये यहाँ पे इसके रेवेन्यू का एस्टिमेट है। वन फोर्टी थ्री करोड़ का यहाँ पे नेट प्रॉफिट का एस्टिमेट है। उसी के साथ साथ अर्निंग पर शेयर की बात करें तो यहाँ पे सेवन रुपीज़ का यहाँ पे अर्निंग पर शेयर एस्टिमेट किया जा रहा है। तो ये फिगर्स यहाँ पे मार्केट की तरफ से एस्टिमेट की गई हैं कंपनी के क्वार्टर टू के रिजल्ट्स को लेके। अब देखना है कि जब रिजल्ट्स आते हैं तो वहाँ पे हमें ये एस्टिमेट्स बीट होते हुए देखने को मिलते हैं या फिर नहीं मिलते। तो उसके लिए बने रहना चैनल पर, जैसे ही रिजल्ट्स आएंगे मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगा। सो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।